नमस्कार। Currency Morning Podcast में आपका स्वागत है। आज पाँच अगस्त। कल के सेशन में अगर हम बात करें तो इनिशियली तो हमने USDINR में एक बाउंस देखा था, but later in the day हमने एक भारी गिरावट आते हुए देखी और प्राइजेस फ्रेश सेलिंग के चलते पिचहत्तर पच्चीस के करीब जाके क्लोज होता हुआ दिखाई दिया। जिस ढंग से इंटरनेशनल में हमने देखा कि Dollar में वापस गिरावट बढ़ते हुए जारी है, ये कहीं ना कहीं कंसर्निंग है और USDINR में उसका दबाव मिलता हुआ दिखाई दिया। साथ में इक्विटी में हमने निफ्टी को फिर से 11,000 का लेवल रिक्लेम करते हुए देखा, जो भी Rupee के लिए मजबूत दिखा रहा है। साथ में आरबीआई की आ, मीट है थर्सडे को, उससे पहले मार्केट थोड़ा सा पॉजिटिवली मूव करता हुआ दिखाई दे रहा है, खास करके रुपया। वहीं Euro की बात करें तो Euro में हमने फिर से एक उछाल आते हुए देखा, जिस ढंग से Dollar में गिरावट आई, यूएस की जो इकोनॉमी रिकवरी का प्लान है वो कहीं ना कहीं थोड़ा स्लो डाउन हो रहा है, जिसके चलते Euro में हमने शॉर्ट कवरिंग आते हुए देखी। Pound में भी <coughs> सॉरी Pound में हमने गिरावट आते हुए देखी जो 98 के लेवल पे जाके क्लोज हुआ, बट जिस ढंग से Dollar की गिरावट है इंटरनेशनल में Pound को फिर से हमने 1.30 का लेवल रिक्लेम करते हुए देखा, जिसके चलते आज की ओपनिंग करीबन 98.48 के करीब होगी, जबकि Euro की ओपनिंग 88.86 के करीब होगी और USDINR 75.25 के करीब ही ओपन होता हुआ दिखाई देगा। Yen में हमने देखा जिस ढंग से गोल्ड में एकाएक बड़ी तेजी आई, उसका सीधा सीधा असर Yen में भी दिखाई दे रहा है, क्योंकि एक सेफ हेवन Currency Yen भी मानी जाती है, जो कहीं ना कहीं आज 71.30 के करीब की ओपनिंग देता हुआ दिखाई देगा। ओवरऑल Dollar पे ध्यान रखिए और ट्रेड कीजिए। डेटा पॉइंट की अगर बात करें, कल हमने फैक्ट्री ऑर्डर्स का डेटा अच्छा जरूर आते हुए देखा, बट अभी भी कोविड के चलते यूएस की इकोनॉमी में अनसर्टेनिटी बनी हुई है। जबकि आज के डेटा पॉइंट की बात करें तो मॉर्निंग में चाइना से सर्विस पीएमआई के आंकड़े खराब आए हैं, जो कहीं ना कहीं बेस मेटल को इम्पैक्ट करेगा। Euro जोन से भी आज सर्विस पीएमआई के आंकड़े आते हुए दिखाई देंगे, जो थोड़े पॉजिटिव एक्सपेक्टेड है। वहीं USDINR में अगर हम बात यूएसडी की बात करें तो एडीपी नॉन फार्म का डेटा काफ़ी खराब आता हुआ दिख रहा है, जो Dollar में दबाव लाएगा। इस दबाव की वजह से हम पूरे ही कमोडिटी में और बाकी करेंसीज में तेजी आते हुए देख पाएंगे। साथ में आईएसएम नॉन मैन्युफैक्चरिंग का डेटा रहेगा, वो भी खराब आता हुआ दिखेगा। इन ऑल आज Dollar के लिए सारे डेटा खराब आते हुए दिखाई देंगे। Dollar इंडेक्स में हमने इनिशियली एक तेजी जरूर देखी, बट 94 का लेवल ब्रीच नहीं कर पाया। अब प्राइजेस अगर 93 का लेवल तोड़ता है तो 92.70 तक के भी लेवल हम फिर से Dollar इंडेक्स में देख पाएंगे। वहीं Euro यूएसडी में थोड़ा पुल बैक जरूर देखा था मार्केट में, अब 1.80 के ऊपर निकल के होल्ड करता है तो 1.87 तक की रैली हम Euro यूएसडी में देख पाएंगे। अधिक जानकारी के लिए आप हमारा यूट्यूब चैनल जरूर सब्सक्राइब कीजिए। इस चैनल में कमोडिटी और Currency के अपडेट।